Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी Industrial Hygiene के बारे में। Industrial hygiene होता क्या है, Industrial hygiene अगर हम रखते हैं तो हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, इसकी इम्पोर्टेंस क्या-क्या है और हम इसे कैसे मेंटेन करके रख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो Industrial hygiene, आपको समझ आ गया होगा कि इंडस्ट्री की स्वच्छता। अब स्वच्छता मतलब ये नहीं कि वहाँ की साफ़ सफाई रखेंगे तो स्वच्छता हो जाएगी, वो तो है ही, वो तो हमें रखनी ही है, पर स्वच्छता इस तरीके से रखना कि वहाँ जो लोग हैं उनको भी कोई हार्म ना हो और जो एटमॉस्फेयर है बाहर का उसे भी कोई हार्म ना हो। तो सबसे पहले मैं आपको Industrial hygiene की डेफिनेशन बताती हूँ। तो देखिए, Industrial hygiene एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर जो क्या आता है, जो इन्वायरमेंट है उसको भी कोई ऐसा हार्म ना हो जो कि इंडस्ट्री से निकलने वाली चीज़ों के द्वारा किसी भी इन्वायरमेंट को, किसी भी लोगों को, कोई भी जगह को, वाटर को, एयर को कोई भी पॉल्यूशन ना हो, इनको कोई हार्म ना हो, ठीक है। और इसके साथ साथ जो वहाँ वर्कर काम कर रहे हैं उनकी भी हेल्थ पर कोई इफ़ेक्ट ना पड़े, ऐसा ना हो कि वहाँ काम कर रहे हैं ऐसे केमिकल्स यूज़ हो रहे हैं, ऐसी हार्मफुल चीज़ें यूज़ हो रही हैं जिनकी वजह से उनकी हेल्थ पर कोई इफ़ेक्ट पड़े, उन्हें कोई डिसीज़ हो जाए या वो सिकनेस फील करें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आती हैं Industrial hygiene के अंदर। साफ़ सफाई के साथ साथ हमारे यहाँ जो प्रोसेस चल रहा है, जो काम चल रहा है, वो कहीं ऐसी चीज़ों से तो नहीं हो रहा है जिनकी वजह से इन्वायरमेंट और वर्कर्स को, वर्क प्लेस को हार्म हो रहा हो। तो ये सारी चीज़ें देखना किसके अंदर आता है, Industrial hygiene के अंदर आता है। अब हम ये कैसे मेंटेन कर सकते हैं, देखिए हम सारे प्रिवेंशंस तो लेते ही हैं, अब इसके साथ साथ हमें ये और देखना है कि जो भी हमारे यहाँ चीज़ें यूज़ हो रही हैं, मान लीजिए कोई भी चीज़ बनाने के लिए, प्रोडक्शन के लिए कोई भी ऐसी चीज़ यूज़ हो रही हो जैसे जो कि हार्मफुल हो, तो उसकी टेस्टिंग करना, अगर वो हार्मफुल है तो उसके लिए पीपीईज़ यूज़ करवाना, अगर वो पीपीईज़ के बावजूद भी ठीक नहीं हो पा रहा है तो उसके लिए कोई एक ऐसा सॉल्यूशन ढूंढना जिससे कि वो हार्म ना करे किसी को भी, या कोई और ऑप्शनल ऐसा चीज़ बनाना कि जिसकी वजह से कोई हार्म ना होने पाए। अब जैसे कि मान लीजिए कोई chemical आप यूज़ कर रहे हैं, उसको इन्हेल करने से आपको ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो जाए या लंग्स, लंग्स डिसीज़ हो जाए, तो उसको रोकने के लिए आप मास्क पहन सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए वही chemical आपके हाथों को भी हार्म कर रहा है तो आप ग्लव्स पहन सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें आप यूज़ करके अपने आप को प्रोटेक्ट रख सकते हैं और Industrial hygiene ऐसे मेंटेन हो सकती है। अब जो वर्कर काम कर रहा है उसे तो इतनी जल्दी नहीं पता चलेगा ना कि उसको ये डिसीज़ हो जाएगी या ऐसा हो रहा है, तो जो भी वहाँ वर्कर हैं उनको इतना नहीं ध्यान, तो कौन करेगा इसकी help. Fire and safety officer जो है वो चेक करेगा उनकी सैंपल लेगा और देखेगा कि इसमें कितनी हज़ार्डियस चीज़ें हैं, कितना हार्मफुल है ये, और उसके बाद ऐसी प्रोटेक्शन देगा। वैसे तो वर्कर्स को अलाउ है कि वो सारे पीपीईज़ पहन के वर्क करें, पर ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हार्म हो सकता है। अब मान लीजिए इंडस्ट्री से ऐसा स्मोक निकल रहा है जिसकी वजह से इन्वायरमेंट हार्म हो। अब ये तो इन्वायरमेंट पे बात आ गई ना, तो हमें छोटी छोटी चीज़ें को ध्यान रखते हुए industrial hygiene मेंटेन करके रखनी पड़ेगी जिसकी वजह से कोई नुकसान ना हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, रिस्क डिटरमाइन करेंगे। तो रिस्क कैसे डिटरमाइन करेंगे, वही सेम चीज़ हम जो भी इंस्पेक्शन करते हैं रोज़ उसमें ऐसी चीज़ें ऑब्जर्व करना और उनके लिए कोई डिसीज़न लेना कि हम कैसे ठीक इसे कर सकते हैं। ठीक है, आपने इंस्पेक्शन किया, आपने ऑब्जर्व किया कि ऐसी चीज़ होने से ये हार्म हो रहा है, तो उसके लिए कोई ऐसा डिसीज़न लेना, कोई ऐसे जजमेंट करना कि वो चीज़ हम ठीक कर सकें और वो काम अच्छे से हो सके। तो जब रिस्क डिटरमाइन करेंगे तभी तो हम कोई प्लान बना पाएँगे ना लोगों को ठीक रखने के लिए। तो सबसे पहले है वो रिस्क को देख लेना, रिस्क आइडेंटिफाई कर लेना, तब आगे हम नेक्स्ट कोई स्टेप ले सकते हैं। अगर हम डेली इंस्पेक्शन करते हैं और उसके लिए अच्छा जजमेंट ले लेते हैं तो हम उससे प्रिवेंशन भी प्रिवेंट कर सकते हैं, प्रिवेंशंस भी दे सकते हैं। तो अगर रिस्क डिटरमाइन हो जाएगी तो इजी हो जाएगा ना ये। तो रिस्क डिटरमाइन करना सबसे पहले बहुत ज़रूरी है, उसके बाद हम प्रिवेंशन दे सकते हैं। अब रिस्क डिटरमाइन करने के बाद हम आ, मतलब इसके क्या इम्पोर्टेंस है इनके बारे में बताती हूँ। देखिए, डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग बताया गया है कि हर साल दो लाख के लगभग डेथ्स हो जाती हैं वर्कर की, वर्क रिलेटेड डेथ होती हैं, मतलब जो भी काम पे इंसान गए हैं उनकी जान चली जाती है। तो ऐसी हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं जिनकी वजह से ये सारी जानें बच सकें। इसमें देख सकते हैं आप कितनी कितनी डेथ्स जो हैं वो वर्क प्लेस पे हो जाती हैं कुछ कुछ छोटी छोटी चीज़ों की वजह से। तो अगर हम industrial hygiene पर ध्यान देंगे तो ऑक्यूपेशनल हेल्थ ऑलरेडी मेंटेन रहेगी और कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ना ही कोई एक्सीडेंट होंगे। ठीक है, तो इसीलिए रेगुलर इंस्पेक्शन करना कितना ज़रूरी है आपको पता चल ही गया होगा। ठीक है, तो ये है इसके इम्पोर्टेंस और बेनिफिट क्या मिलते हैं अगर हम industrial hygiene रखते हैं तो उनके बारे में बताती हूँ। देखिए, hygiene रखते हैं तो अपनी हेल्थ तो अच्छी रहेगी, साथ में जॉब सेटिस्फेक्शन भी रहेगा कि जॉब जो हम कर रहे हैं वो ठीक है, workplace अच्छा है तो हमें कोई हार्म नहीं हो रहा है, तो लोगों को भी संतुष्टि रहेगी कि हाँ जहाँ हम वर्क कर रहे हैं वो बहुत अच्छी जगह है। प्रोडक्ट इम्प्रूवमेंट होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, क्योंकि वर्कर्स जब ठीक रहेंगे तो प्रोडक्टिविटी तो इंक्रीज़ होनी ही है ना। अगर आप उनके लिए इतना ख्याल रखेंगे तो वो भी तो सोचेंगे ना कि जब कंपनी हमारे लिए इतना कर रही है, इंडस्ट्री हमारे लिए इतना कर रही है, तो हम क्यों ना करें। तो प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी और साथ ही लोगों का नज़रिया, यानी कि इम्प्रूव वर्कर्स, वर्कर्स को इम्प्रूव करेगा ये, उनका एटीट्यूड बदलेगा मैनेजमेंट के लिए।
ठीक है, तो बेनिफिट ये रहेंगे उससे कि जो भी काम हो रहा है वो बहुत अच्छे से होगा। सिर्फ आपको अपनी hygiene पर ध्यान देना है, industrial hygiene पर ध्यान देना है, ऑक्यूपेशनल हेल्थ पर भी उससे ऑटोमेटिकली इफेक्ट पड़ जाएगा। ठीक है, ये देखिए एक छोटा सा डायग्राम शो हो रहा है यहाँ पे। इसमें क्या बताया गया है, ये विदाउट प्रिवेंशन है। जब हम प्रिवेंशन नहीं देते तो क्या होता है, एक हेल्दी पर्सन होता है, फिर उसे एक अनहेल्दी इन्वायरमेंट मिल जाता है, उसे डिसीज़ हो जाती है, वो फिर मेडिसिन्स लेता है, देन उसके बाद उसके ट्रीटमेंट होते हैं। ठीक है, उनके फिर ट्रीटमेंट यानी कि इलाज होते हैं और उसके बाद तब वो दोबारा से वापस ऐसा हो सकता है। मान लीजिए कोई उसे ऐसी डिसीज़ हो गई जो बहुत रियर हो, जिसकी वजह से उसे कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो, तो रिस्क में आ जाएगा ना, नाम तो ये हो जाएगा कि वर्क प्लेस से हुआ है। तो इसीलिए industrial hygiene बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक छोटा सा डायग्राम और है कि अगर हम प्रिवेंशन रखते हैं तो, तो देखिए हेल्दी, हेल्दी पर्सन कैसे रहता है, हेल्दी इन्वायरमेंट से। अगर अनहेल्दी इन्वायरमेंट है तो हम क्या करेंगे, तुरंत recognition करेंगे, evaluation करेंगे और प्रॉब्लम जो है वो देखेंगे, फिर उसके बाद प्रिवेंशन कंट्रोल मेजर होगा और उसके बाद एक हेल्दी इन्वायरमेंट जो है वो बन जाएगा और इन सब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसका रिलेशन सीधे हेल्दी पर्सन से है। अगर हेल्दी पर्सन आपका रखना है, industrial hygiene रखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें क्या बता रही हैं कि अगर आप प्रिवेंशन रखते हैं तो industrial hygiene अगर मेंटेन रखते हैं तो बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ेगा इससे आपकी इंडस्ट्री पे, क्योंकि जो workers वहाँ वर्क कर रहे हैं उनकी हेल्थ तो मेंटेन रहेगी ही, साथ ही आपका जो workplace है वो भी बहुत अच्छे से मेंटेन रहेगा और इन्वायरमेंट पे भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो आज मैंने आपको industrial hygiene के बारे में बताया कि उसको रखने से आपको क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं और आप कैसे उसे मेंटेन कर सकते हैं। So thank you.